चीटेट पेपर 2, सोचल साइंस, कमबो आल इन वन, हिस्ट्री सिविक जगराफी, इस कलास में हम लोग हिस्ट्री सिविक जगराफी के सभी विशयो, विशयो यानि टॉपिक्स कहें तो अध्यायो के परिचे से परिचित होंगे, और नेक्स्ट कलास में इन सभी से रिलेटे इंपोर्टेंट कोश्चन को करेंगे, और पहला चेप्टर है इस्ट्री का इतिहास कैसे, कब और कहां, यह अध्याय हमें यह बताता है कि इतिहासकार कैसे इतिहास का अध्यान करते हैं, तारीखों का महत्वा और समय की अधर्णा इतिहास के लिए क्यों महत्तुपून है, इस अध्यास से हमें ही पता चलता है कि इतिहास का अध्याण कैसे करते हैं, साथ ही तारीखों का महत्ववा और समय कियाध्याद्धारणा इतिहास के लिए कैसे महत्वटुण है, क्यों महत्वपुण है, तो इतिहास का काल, विभाजन जो है, तीन कालों में है, प्रचीन, मध्यकालीन और आधिनुष, यहन की प्रचीन काल, मध्यकालीन काल, आधुनिक काल, तीन कालों विभाजित किये गया है, तारीखों का क्या महत्व होता है, तो घटनाओ के काल करम को समझने में तारीखों का इतिहास के सुरोत लिखित रिकॉर्ड होते हैं और सिला लेक और मौखिक परमपराएं इतिहास के सुरोत इतिहास बात करें तो इतिहास दो परकार का होता है एक पराग इतिहास एक इतिहास तो इतिहास यानि जिसका लिखित ब्यूरन मिले और पराग इतिहास उसको करते हैं जिसका कोई लिखित भीवरन न मिले यहाँ पर हम लोग बात करें इतिहास के लिखित शुरोत होते हैं सिलालेख और मौखिक प्रमपराएं बेपार से समराजज है, यानी कमपनी की अध्याय में ध्यान दिया गया है। इंसाप प्रइटिस नियंत्रन की शुरुआत हुई, बंगाल में दोयद शाचन की शुरुआत जहां कम्पणी का राजस्व और प्रसाचन पर नियंत्रन था, उसी को दोयद शाचन बंगाल में हुआ, ब्रेटिस सक्ति का विस्तार सहायक संधियों और बिलाय की नीटी का पर्योग करके अंग्रेजों ने अपनी सक्ति का विस्तार किया हरव की नीटी इसका उदहरन है जैसे में कि तीसरा चेप्टर होगा देश में शाषन करना यह अध्याय बताता है कि डिटिसों ने कृषी और रजस्व पनालीयों का उनर गठन कैसे किया ताकि वे अधिकतं लाभ प्राप्ट कर सके यानि कि क्रिशी और रजस्व पनालीयों में उनर गठन करके उन DR लोगों ने ऐसा क द्वारा लागु किया गया जिसमें भूमी राजस्वा अस्थाई रूप से स्थाई किया गया देगिए अस्थाई बंदोबस्त में भूमी राजस्वा को अस्थाई रूप से स्थाई किया गया और किसके द्वारा ख्लाड करने वालिस के द्वारा रयतवारी पर्णाली क्या है मदरास और बंबई जो कि अभी मुंबई है जैसे छेत्रों में लागू की गई रयतवारी पर्णाली जहां किसानों से सीधे राजस्व एकत्रक किया गया रयतवारी पर्णाली में किसानों से सीधे राजस्व एकत्रक किया गया और यह जो है मदरास मुंबाई जैसे छेत्रों में लागू हुआ था निल की खेती की बात करें तो बंगाल में निल की जबरन खेती जिसके परिणाम सोरूप निल बिद्रो हुआ निल की खेती बंगाल में जबरन कराई जाती थी जिसके कारण निल विद्रो हुआ चार में पढ़ना है जन्जाती, दिकु और स्वन यूग की द्रिष्टी यहाँ अध्याय जन्जातीय समधायों के जीवन अपनिवेशिक सासन के खिलाप उनके संघार्स और बिर्टिस नित्यू के उनके जीवन पर परभाव पर अधारी थे जन्जातीय समाज उनका समाजिक धाचा, धार्मिक विश्वास और आर्थिक गतिविधियां इनके बारे में पढ़ना है इसमें फांच में है जब लोग विदरोग करते हैं 18 संताओं और उसके बाद कि कहानी है चेप्टर 5 में यह अध्याय 18 संताओं के विदरोग के कारणों भटनाओं और परिनामों को कबर करता है बताता है मुख्य आउधर्णाय विदरोग के कारण क्या थे तो आर्खिक, राजनितिक, समाजिक और सैन्य आसन्तोष इसके बारे में पढ़ना है मुख्या नेता, नाना साहे, सात्या टोपे, रानी लक्षमी भाई, बहादूर साह जफर देदरों का परिणाम क्या हुआ इसके बारे में पढ़ना है ब्रेटीस सरकार द्वरा इस्ट इंडिया, कमपनी का सातन समाप करना और सीधे ब्रेटीस क्राउन का निहंतरन नेक्स्ट सिक्स चेप्टर में हैं कलोनियल जम और सहरों का दिकास कलोनिकरन और सहरों का दिकास यहां अध्याय बताता है कि कैसे अपनिवेशिक सासन ने भारतिय सहरों के विकास को परभावित किया नए सहरों का विकास जैसे मुंबई, कोलकाटा और चेनाई का निर्मान पुराने सहरों का पतन मोगल का लिन सहरों जैसे दिल्ली और आगरा का पतन हुआ सहरी करण में औधोगी करण के परिणाम स्वरूप तेजी से सहरी करण हुआ तो जब औधोगी करण होने लगा तो बहुत तेजी से सहरी करण हुआ और औधोगी करण के कारण यह है 7 चेप्टर हमारे इतिहास की समझ यह अध्याय स्वतंतिता संगराम और उसके बाद के समय की घटनाओं का दिसलेशन करता है इसका मेन कंसेप्ट जो पढ़ना है स्वदेशी आंदोलन विदेशी बस्तरों का बहिस्कार इसी चेप्टर में पढ़ना है सही योग आंदोलन महात्मा गाधि द्वारा 12 में महात्मा गाधी द्वारा ही भारत छोडु आ अंदोलन का नारा दिया गया करो या मरू का नारा भारत फड़ आंदोलन में महात्मा गांधी के द्वारा जो नारा दिया गया वो था करो या मरू चेप्टर 8 में है महात्मा गान्धी और राश्टि आंदोलन यह अधियाए महात्मा गान्धी के युगदान और उनके द्वारा शुरू किये गए विविन आंदोलनों को Bard kep करता है सत्यागरह अहिन्सात्मक परतिकों की नीति सत्यागरह याणि अहिन सात्मक पर्तिकों के नीति को आगे बिस्तार से पढ़ना है चेप्टर के अंदर दांडी मार्च या दांडी यातरा 1930 में नमक कानून के खिलाप गांधी जी का मार्च दांडी मार्च के नम से जाना गया अखिल भारतिय कांग्रेश कान्दी जी के नित्रीतों में कांग्रेश का पुनर गठन के आखिल भारतिय कांग्रेश चेप्टर 9 में पढ़ना है सोतंत्ता के बाद का भारत या अध्या सोतंता के बाद के भारत की चुनोतियों और विकास को कबर करता है समिधान सभा भारत का समिधान बनाने के लिए अस्थापित सभा समिधान सभा पुनरगठन आयोग राजियों के पुनरगठन के लिए गठिट आयोग आर्थिक सुधार 1991 के बाद के आर्थिक सुधार का उधारी करन इस चेप्टर लास्ट चेप्टर पढ़ना है इसके बाद next class में लोग civics के सभी अध्याओं के बारे में जानेंगे concept को समझेंगे कि इसमें क्या-क्या आपको पढ़ना है